दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपके laptop में wifi connect nahi ho raha hai, आपको कनेक्टिंग दिखाता रहता है, तो आप इसको कैसे सही करेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पे वाईफाई हमने जो है ऑन कर लिया और यहाँ पे हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमको इससे कनेक्ट करना है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कनेक्टिंग दिखा रहा है और यहाँ पे कनेक्ट नहीं होता है, ऐसे ही दिखाता रहता है। हम फिर से यहाँ पे क्लिक कर देंगे और कनेक्ट पे क्लिक करेंगे तो भी कनेक्टिंग दिखाता रहता है, कनेक्ट नहीं होता है। तो ये क्यों होता है? अगर आपके में ऐसा दिखा रहा है तो इसका मतलब जिस भी वाईफाई से आप कनेक्ट कर रहे होंगे उसका पासवर्ड जो है वो बदल दिया गया होगा, चेंज हो गया होगा, ठीक है। तो अब आपको नए पासवर्ड के साथ कनेक्ट करना है, उसके लिए आपको क्या करना है, आपको सिंपली यहाँ पे मोर वाईफाई सेटिंग्स पे क्लिक करना है और इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा मैनेज नोन नेटवर्क्स, आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो भी वाईफाई से आप कनेक्ट कर रहे हैं जिससे कनेक्ट नहीं हो रहा है, आपको उसके सामने यहाँ पे फॉरगेट का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पे क्लिक करिए और यहाँ पे फॉरगेट हो जाएगा। अब उसके बाद आपको क्या करना है, आपको सिंपली जो है यहीं पे क्लिक करना है और यहाँ पे इस एरो पे क्लिक कर लीजिए या फिर आप यहाँ से बैक कर लीजिए, ओके। और यहाँ पर आपको शो अवेलेबल नेटवर्क्स पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको उसी वाईफाई का नाम दिखा देगा, आप उस पर क्लिक करिए। यहाँ पे आप कनेक्ट पे क्लिक करिए। कनेक्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे पासवर्ड डालना होगा, ओके। तो आप नया पासवर्ड जो भी है वो डाल दीजिए और उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करिए। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपका laptop वाईफाई से कनेक्ट हो जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस, ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।